कॉर्परेशन टैक्स के अंदर हम लोग थोड़ा से इसको डिफ्रेंशेट करते हैं सोल ट्रेडर के साथ तो सबसे पहले जो इसका बेसिज ओव असिस्मेंट होता है वहाँ पर हमें बेसिस पीरिड को टॉपिक पढ़ना पड़ता है यहाँ पर इसका basis of assessment जो होता है तो company के taxable total profit को tax किया जाता है उसके tax लगाया जाता है जो के एक accounting period में incurred होता है तो company का जो taxable total profit होगा जो भी given accounting period के अंदर होगा उसके उपर tax लगाया जाएगा period of account और accounting period इसमें differentiate करना बहुत ज़रूरी है period of account वो period होता है जिसके लिए company अपने financial statements या accounts बनाती है जिसे normally January to December July to June और यह period of account वारा महीने का भी हो सकता है short भी हो सकता है और long भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है लेकिन जो accounting period होता है इसको chargeable accounting period भी कह सकते है वो period होता है जिस पर corporate tax charge किया जाता है तो जैसे वहाँ पर हम accounting period, accounting year को basis year में convert करते थे तो यहाँ पर जो आपका accounting year है उसका relevant आपको जो period of account है उसका relevant आपको chargeable accounting period find out करना पड़ेगा लेकिन a chargeable accounting period can never be longer than 12 months वो 12 महीने का होगा या less than 12 महीने का होगा corporation का tax year चाहिए पहला साल हो और कोई भी हो 12 महीने से जादा नहीं हो सकता अच्छा अब अगर ऐसा होता है बास दफा के period of account अगर company 12 महीने से जादा का बनाती है for example 15 महीने का बनाती है 16 महीने का बनाती है उसका तरीका यह है कि उसकी जो पहले 12 महीने होगे remember पहले 12 महीने उसका एक separate accounting period बना दिया जाएगा यानि कि tax year और जो remaining period बज जाएंगे वो separate period में चले जाएंगे जो के obvious सी बात है कि short period में count होगे for example you can see that अगर एक period of account हमने बनाया 18 महीने का और जो tier end जिसका बनता है 18 महीने का 31st March 20 तो वो start कहां से हुआ होगा वो हम identify करेंगे उसके जो पहले 12 महीने होगे उसका first accounting period बन जाएगा है chargeable accounting period बन जाएगा जो के start होगा from 1st October 18 to 30 September 19 और उसके बाद जो 6 महीने बचते है from 1st October 19 से लेकर March 2020 उसका एक second accounting period बना दिया जाएगा और वो एक short accounting period होगा तो इसका मतलब यह होगा कि first accounting period के लिए अलग text निकाला जाएगा और second short period के लिए separate text निकाला जाएगा residence का rule individual के लिए भी important होता है corporation के लिए important होता है companies की residence का rule इसलिए important है कि अगर एक company UK resident classified हो जाती है तो उसको tax pay करना पड़ेगा UK में अपनी worldwide income के उपर और chargeable gain के उपर अगर एक corporation profit earn करती है पुरी दुनिया में कहीं भी और वो UK resident company है उसको UK में tax दिना पड़ेगा UK income पे और worldwide income के उपर US income पे या कहीं और income पे आती है corporate residency determine करना मुश्किल काम है उसका reason यह कि companies incorporate किसी और मुलक में होती है और काम किसी और मुलक में करती है production किसी और मुलक में करती है management की meeting किसी और मुलक में हो रही होती है तो सबसे important न्यक्राइंट जो LMAC अगर एक company incorporate UK में हुई अब XYZ कहीं भी काम कर रही है, कहीं भी operations कर रही है, लेकिन अगर UK में incorporate हुई, तो उस company को क्या कहा जाएगा, it's a UK resident company, लेकिन अगर एक company UK में incorporate नहीं हुई, overseas में incorporate हुई, तो फिर यह देखा जाएगा उसकी central management कहां पर है, अगर उसकी central management UK के अंदर है, तब भी उसको UK resident company consider किया जाएगा, तो हमारे पास दो criteria है, पहला criteria हम देखते हैं, incorporation की basis के उपर, अगर एक company incorporate UK में हुई है, कुछ और देखने की ज़रूरत है, लेकिन अगर एक company UK incorporated नहीं है, US में incorporate हुई, लेकिन board of directors की decision making बेट ही है, UK के अंदर, तो हम उसको UK incorporate ही करेंगे, और UK resident company बन जाएगा, अच्छा जी, उसके बाद, जैसे हम individual का जब tax निकालते हैं, तो हमें यह पता होता है कि हम उसकी income को तीन heads में classify करते हैं, non-saving, saving, dividend income, फिर उसकी bands होते हैं, basic, higher, additional, फिर tax rates अलग होते हैं, 20, 40, 45, company में ऐसा नहीं होता, company में सिर्फ एक performer है, और तमाम income को एक जगा लाइन company की source of income, trading profit, property income, interest income, chargeable gain, other income, सबको combine किया, total income आगे, total profit आगे, सबसे पहला काम, तो company में असानी यह है कि आपको segregate नहीं करना पड़ता, आपको nil red band नहीं है, basic red band नहीं है, कुछ भी नहीं है, तमाम income को जगा identify कर लिया जाए, और उसमें से qualifying charitable donation को minus कर देजए, company के donations, अगर qualifying charitable donation की list में आगए है, तो यहां से minus होंगे, profit and loss account में से minus नहीं होंगे, और company का जो QCD होता है, वो हमेशा gross होता है, उसमें net का चक्कर नहीं होता, यह minus करने के बाद company के पास आएगा total taxable profit, यह taxable total profit, और इसके उपर हम, जो भी rate होगा, वो rate लगा देंगे, और एक fix rate है company में, progressive tax system नहीं होता, एक single rate system इस्टमाल किया जाता है, now see the example, tax adjusted trading profit हमने निकाला, 100,000, interest income निकाली 50,000, property income निकाली 50,000, chargeable gain 25,000, total income 200,000, QCD minus here 10,000, TTP 1,90,000, so this company को इस साल 1,90,000 के उपर tax देना है, now moving towards the financial year and rates, individual का जो tax year होता है, वो 6th April से start होता था, और 5th April पे जाकर end होता था, और उसको हम इस तरह से लिख लेते हैं, 19-20, corporation का जो financial year होगा, so tax year कहते है, वो 1st April से start होता है, और March में खतम हो जाता है, so, अगर tax year start होता है, 1st April 19 से, और end होता है, 31st March 2020 पे जहां से start होता है, हो लिखेंगे, 1st FY 19, financial year 19, as far as rates of tax are concerned, यह आपको tax sheet में प्रोवाइट किये जाते हैं, तो याद नहीं करना, text sheet में given होता है, और FY 19 का भी rate 19 परशंट है, और पिछले 2 साल का भी दिया जाता है, क्योंकि बाज लखास सवाल, पिछले 2 साल से भी connect हो जाता है, तो क्योंकि rate common है, तो अब अगर for example, आपका accounting year, यानि कि period of account, से suppose January 19 से 31st December 19 में लाए करता है, तो देखा यह जाये तो यह दो चार्जेबल accounting period में लाए कर रहा है, एक आपका बनता है FY 18 और एक आपका बनता है FY 19, लेकिन क्योंकि rates are same, तो अब जबकि rates same हो गया है, तो उसको अलग-अलग करने की जरूरत नहीं है, जब इसम में दिया जाये कि 1st January 19 से December 19 में, 1st January 19 से 31st December 19 में आपने प्रॉफित कमाया, अग्जेस्टे प्रॉफित प्रॉफित, एक लाग-पचाछाजार तो आप डारेक्स के ओपर 19 पर सकते हैं उसको दो चार्ज़बल accounting period में दिस्रिबूट करने की जरूरत आप आपको नहीं कुछ दर इट सखेंग ना यू इन दिस एक्जाम्टल हमें 31st March 2020 का डेटा दिया वा है और इसके हिसाप से हमें टेक्स अजिसे ट्रेडिंग प्रॉफिट दिया वा है इंटरस इंकम दीवी एकी सीडी है और कॉर्फिट टेक्स लिएटी काल्कुलेट कर लिए तो हम इसे कर लेते हैं तो अगर मैं इसे जर्णलिस वाल करूऊ तो दो लाग की एकस शयिसे ट्रीडिंग प्रॉफिट है वचास हजार की इंट्रेस इंकम है टो इंकम होगी लेगर एक for तो अब दो लाग तीज़ार का TTP आया तो इसके ओपर हमने 19% का टेक्स लगा देना है तो दो लाग तीज़ार इंटु 0.19, 43,700 की और टेक्स लाइबिलेटी हमारी की रिएट हो गई और यह हमें पे करनी पड़ेगी एस पर दा टेक्स तरी अब इसके अंदर जो प्रोफार्मर क सबके specific rule है for example tax-adjusted trading profit की बात की जाए तो हम accounting profit लेते हैं और उस accounting profit को convert करते हैं tax-adjusted trading profit इसके लिए जो rules हमने soul trader में पढ़े थे या partnership में पढ़े थे वो rule हमारे बिलकुल same है except for few differences some differences तो बात करेंगे कि वो क्या differences हैं जो के soul trader partnership को company से distinguish करते हैं तो जो main differences है उसमें पहला difference है private use adjustment वहां यह होता था कि honor sometimes कुछीज इस्तमाल करता था तो अपने personal use के अंदर भी लेकर आ जाता था यहां पर अगर director या employee अगर कोई personal use के लिए calculation की चीज इस्तमाल करते हैं तो उसको हम consider नहीं करेंगे और उस personal use को ignore कर देंगे क्योंकि shareholders तो personal use कर नहीं सकता या तो director करेगा या employee करेगा तो वो private use adjustment चो personal nature की होगी उसको ignore कर दिया जाएगा add back नहीं किया जाएगा similarly इसके अंदर एक बड़ा important concept है और वो है interest income का और expense का तो इस student को tough time देता है interest income and interest expense so as far as interest is concerned तो इसने की चीज़ याद रखी जाए interest income हो या interest expense हो हमें देखना पड़ेगा कि वो interest income loan relationship rule के अंदर fall हो रहे है यहां पर हमारा जो interest का element है उसको मैं यह check करना पड़ेगा कि trading purpose के लिए है या non trading purpose के लिए है या non trading purpose के लिए अब बैंक से जब군 लिया जाता है वो business purpose के लिए जाता है तो वो trading purpose के लिए है । अगर कोई ऐसा interest expense है जो trading purpose के लिए नहीं है तो इसको हम non trading purpose के लिए consider करेंगे और वो चला जाएगा loan relationship rule के अंदर जाएगा तो उसकी implication की होगी अब आप वो खयाल इस कर रखना है कि जब interest income या expense आएगी तो वो profit and loss account में जाएगी या main pro forma में जाएगी तो अगर वो trading purpose के लिए है तो वो profit and loss account के अंदर ही रहेगी और अगर वो non trading purpose के लिए है तो वो main pro forma के अंदर जाएगी as interest income और expense तो आपको trading और non trading purpose देखना पड़ेगा और गारr बादममो के लिए या non trading purpose जाएगी ठेandring purpose यह जिसे property खरीदने के लिए अगर loan लिया गया तो अज पिंठेटर से वो इसी तरह शेर्डने के लिए लून लिया गया तो इसका interest आपते लिए नहीं है तो एक विस चीछ आगा जो कि हम consider करते हैं, dividend के हवाले से, जो मैंने आपको अलड़ी बताई, कि dividend income जो आती है, वो taxable नहीं होती, इसी तरह dividend payable, company के लिए, अगर company ने dividend दिया, तो dividend payable is not considered as an expense, चाहिए वो कोई भी dividend है, अगर उसे profit and loss account में minus किया वा, as an expense, तो हमें क्या करना होगा, हम उसे उठाकर add back कर देंगे, क्योंकि वो appropriation of profit का part considered किया जाता है, इसी तरह हमारे पास capital allowances के जो individual के rule हमने पढ़े हैं, almost वो ही सारे rules हैं, जो हमने individual में पढ़े हैं, जैसे AIA claim होगा, up to 1 million, on the acquisition of plant and machinery, first year allowance मिलेगा, 50 gram वाली कार के उपर, इसी तरह, WDA मिलेगा, 18% per annum, या 6% per annum, लेकिन यहाँ पर कुछ capital allowances में, rules थोड़े से difference हैं, एक difference यह है कि long accounting period नहीं होता, ठीक है, no long accounting period, दूसरा difference यह है, no private use adjustment, वहाँ यह होता था कि अगर honor private use करता था, तो हम allowance को business percentage से ले लेते थे, यहाँ पर अगर director या employee को गाड़ी इस्तमाल कर रहा है, वह private purpose के लिए इस्तमाल कर रहा होगा, तो 100% आपको capital allowance उसके उपर provide किये जाएगे.